सात समेलिया साधु दिक्षा समारंब पूरो थयो जीना भगत हवे ग्नान जीवन दास बन्या वडताल मा दिक्षा प्राप्त कर्या पची जूना गड़ना आ नव दिक्षित अग्यार साधुओ स्वामी चतुर्भुज दास्चीनी आगेवानी हेठ़ जूना गड़ परत थवा निक्ड़या आ नाना संतों ने जूदा जूदा मंदिरों ना दर्शन थाई अने एक उपयोगी तेर्थ यात्रानों हेतु सरे ए आशै थी चतुर्भुज दास्चीनी आट्रानों आयोजन कर्यों हतु आयात्रा दर्म्यान स्वामी ग्णान जीवन दासना तपोमई जीवननों एक विशिस्ट परिचै सवने थवा लाग्यो एमने जेवी सेवानी लगनी हती एवु महत्वनु स्थान एमना जीवनमा उपवासनु हतु वडताल थी निकल्या पछी आसंत मंडल सव पहला अमदा वादमा नर नारायनना मंदिरे दर्शने निकल्यु अडालाजिनी वाव मा श्रीजी महराजना पुनित पगला थया हता एटले ए प्रसादीनी वाव हती वावना दर्शन करीने सांजे परत थवानु हतु आ प्रवास पगपाणा करवानु हतो जवा अववना थयीने लगभग 36 किलोमिटर नी मजल करवानी हती आम छता ग्नान जीवन दास स्वामी अने एमनी साथे ना बीजा साधु हरी प्रसाद दास स्वामी ए उपवास राख्यो हतो बपोरे सव संतो दूधनी पूरी अने अथानु वगेरे लई वाव उपर जम्वा बेठा पण ग्नान जीवन दास स्वामी अने हरी प्रसाद दास स्वामी जम्वा बेठा नहीं सववे पगपाडा मजलनों ख्यालापी ने आ बे संतो ने जमी लेवा घणू समझावियो घणो आग्रह करयो पाण ए बन्ने संत मक्कम हता ए जम्वा बेठा नहीं सांजे स्थान उपर परत थया त्यारे 36 किलोमिटर नी खेप थैचुकी हती अने निर्जडा उपवा सतो छता ग्नान जी स्वामी ना मुख उपर ठाकनू नाम निशान नहतू कशीक अनोखी ताजगी अनुभवता होए एम एतो प्रफुल्लित जहता ए समय जुना गड़ना संतो नी त्याग वैराग्यनी छटा अत्यंत प्रशन सा पात्र हती ग्नान जीवन दास स्वामी पन भगवाननी प्रसन तार्थे आकरी तप साधना अने कडक व्रत पालनमा बब्बे दिवसे उपवास करवा मांडया हता तेमने तप्त क्रुच चांद्रायन धारणा पारणा आदी व्रत अती उच्साथी शरू करया कुईनी पाकी रसोई छे वी खबर पड़े त्या निर्जडा उपवास करी नाखे वडी दूध तो कदी पीताज नहीं घीनो छाटोई न लेता मिश्टान उपर तो रुचीज नहीं रोटलो, डाल, छाश वगेरे सादू भोजन भगवानने संभारीने जमी लेता कंताननू आसनकरीने हाथनू ओशीकू राखी सुता आवी कठोर तपश्चर्या भर्या एमना आचारने लिधे जुना गढ़ना संत मंड़ मां सव एमने जोगी एवा लाडीला नाम्थी संभोधवा लागया आजे पाण सवना हैया मां ए योगी जी महराज तरीके वसेला छे त्यागी साधू माटे निर्मित, नियम धर्मने पण अत्यंत चुस्त पणे वडगी रही ने ए योगी पणाने सार्थक करता क्रुष्ण चरणदास स्वामी नू संत मंड़ अम्रेली जिल्लाना गामों मा विचरण करतू हतू ए वखते ग्नान जीवनदास स्वामी पण ए मंड़ मा हता आ मंड़ने धारीना हरीभगतोय तेड़ाव्यू धारी तो ग्नान जीवन दास्चीना पुर्वा श्रमनू वतन त्यागीना नियम अनुसार पोताना जन्मस्थान मा तो जवाई नही मनुष्य जीवन मा वतननी ममता केटली प्रबढ होई छे ए हकिकत सुविदित छे ए आसकतीने दूर करीने वतन थी विमुक थैजवामा और साधारन आत्मिक बढ़ जोईए ग्नान जीवन दास स्वामीने वतन छोड़े हजु जाजो समय थयो नहतो वड़ी तरुना वस्था हमनाज पूरी करीने यववना वस्थामा एमनो प्रवेश हतो आ वहीमा कोई वीरल पुरुषज वतननो राग दूर करी शके आ योगी एतो बालपन थीज सर्व रागोंने त्यजी दिधाहता अत्यारे धारीना हरीभक्तोनू संत मंड़ने प्रेम भर्यू निमंत्रन हतू त्यागी नुनियम हवे वतनमा नवजवाई ग्नान जी स्वामी एक साधूने साथे लईने कुंका वावतीज जुनागड पाछा फरी गया भागवती दिक्षा लिधा पछी पण ग्नान जीवन दास स्वामी सेवाना मार्ग थी सहेजपन चलाई मान थया न हता उल्टूं ए मार्ग मा मोक्षनी सगली सार्थकता एमने जोई हती एटले ए मार्गुपर दिवसे दिवसे ए वधारे प्रवृत्ति मैं बनता जता हता एमने सेवाना क्षेत्रों वधार्वा हता साथ समेलिया साधू थवू होतू रसोई ए सेवानू एक महत्वनू क्षेत्र एमने संत मंड़माना भंडारी साधू, हरी प्रसाद पासे थी, बधा प्रकार्नी रसोई बनाववानू काम पन शिखिली दू ग्नान जीवन दास स्वामी वासन उटके, कलाई पन करे ए वखते पित्तलना वासनोंनू चलन हतू हरी भक्त भगवान भाई धमन फूंके, अने ग्नान जीवन दास स्वामी कलाई करता जाई, भजन गाता जाई, अने कलाई करया पची, दरेक वासन भगवान भाई ने बतावे, पची पूछे, कलाई केवी थाई? स्वामी राजी थाशेने? ग्णान जीवनदास स्वामीना अंतरमा गुरुने राजी करवानी एक प्रबळ तमन्ना हती तेथी एमनी सर्वक्रिया भक्ती रूप बनी जती रात्रे जम्या पछी ए भगवान भाई ने कहता हलो भगवान भाई वासन जपाटामा उटकी नाखिये पछी कथा अने चेस्टामा पूगी जईये तो स्वामी बव राजी थेई जाई काम करवानी एमनी रीतमा पन भक्तीनू एक स्वरूपज प्रगट थतू वासन उटकवाना होई तो पहला एठा वासन पाणी थी धोई साफ करी ढगलो करे पछी जडब थी उटकवा मांडे चोखा गालेला बे पाणी थी सहायक भगवानवाई साफ करवा लागे अने पछी सारी रीते साफ करेली छी पर उपर सगळा वासन उंधा मुकी दे